Hello everyone, welcome to my kitchen. आज मैं अपने किचन में बनाने वाली हूँ SOYABEAN और हरी मटर की रसेदार सब्ज़ी, और ये खाने में बहुत अच्छी लगती है और इसको बनाना भी बहुत इजी है। तो स्टार्ट करेंगे इंग्रेडिएंट से। जो मेन इंग्रेडिएंट है वो मैं अभी सिर्फ दिखा रही हूँ। तो ये SOYABEAN है, मैंने ये यहाँ पे करीब दो कप SOYABEAN भिगो लिया था। इतनी SOYABEAN है अंदाज से देख लें। इसको मैं भिगो के और जब ये सोख हो गया तो इसमें से एक सारा पानी मैंने प्रेस करके निकाल दिया है, यानी स्क्वीज़ कर लिया है। थोड़ा बहुत पानी है वो जो बाद में एब्जॉर्ब कर लेगा जब मैं बेसन डालूँगी। तो बेसन मैंने यहाँ पे लिया है हाफ़ कप और ये लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, एक बड़ा चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। हरी मटर फ्रोज़न मैंने ली है डेढ़ कप और प्याज एक बड़ी कटी हुई ली है, तीन टमाटर कटे हुए और दो हरी मिर्ची मैंने कटी हुई ली हुई है। स्टार्ट करेंगे SOYABEAN से। SOYABEAN में बेसन डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से कोट कर लेंगे। इससे जो एक्स्ट्रा पानी बचा होगा SOYABEAN में वो एब्जॉर्ब हो जाएगा और जब ये बेसन भुनेगा सब्ज़ी में तो इसका बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा और ये ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करेगा। तो सबसे पहले एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें डालेंगे एक से दो बड़े चम्मच तेल। बहुत ज़्यादा तेल डाल के इसको डीप फ्राई नहीं करना है, शैलो फ्राई करना है। तो मैंने इतना दो बड़े चम्मच तेल लिए हैं और उसके बाद ये देखिए अच्छे से पूरा कोट हो गया है और बेसन ने एब्जॉर्ब कर लिया है SOYABEAN को। और इसके बाद इसको ऑयल में डाल देंगे। देखिए अभी ऑयल अच्छे से गर्म नहीं, जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो सारे SOYABEAN को डाल देंगे और उसको फ्राई करेंगे। बस इतना फ्राई करना है कि जो बेसन का थोड़ा सा कच्चापन है वो भुन जाए और थोड़ा दूर हो जाए और इसका एक अच्छा फ्लेवर आने लगे और ऊपर से SOYABEAN के ऊपर एक क्रस्ट आ जाए। बहुत ज़्यादा क्रस्ट नहीं, बस थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए, हल्का सा इसको सेक लेना है ताकि ये फ्राई वाला टेस्ट सब्ज़ी में बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद इसको निकाल लेंगे और एक बर्तन में ये मैंने निकाल लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और इसको गरम कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच ज़ीरा और जो हरी मिर्च मैंने काट के रखी थी वो थोड़ा सा इसको फ्राई करेंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसको बस एक मिनट फ्राई करना है कि बस रॉ स्मेल थोड़ा सा चली जाए और उसके बाद इसमें अपने अनियंस जो मैंने चॉप किए थे वो मैं डाल दूँगी। यहाँ मैं एक बड़ी प्याज मैंने काटी थी और इसके बाद इसे थोड़ा फ्राई करना है और जब प्याज थोड़ी सी ट्रांसलूसेंट होने लग जाएगी तो इसमें मैंने जो फ्रोज़न मटर थी वो मैं ऐड कर दूँगी। तो बस मैंने दो मिनट इसे फ्राई किया है, बहुत गोल्डन मैंने नहीं किया है, प्याज ट्रांसलूसेंट हुआ है उसी वक्त मैंने इसमें मटर डाल दी है। और मटर डालने के बाद इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि जिंजर गार्लिक, प्याज, मटर सब अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद मैं इसमें लिड लगा दूँगी और लिड लगा के मैंने इसको चार से पाँच मिनट के लिए ढक दिया। अब चार से पाँच मिनट में ये बिल्कुल हाफ़ कुक हो चुका है और बस इतना ही कुक करना था, बाकी मैं मसालों के साथ मटर को पकाऊंगी। तो अब इसमें मैंने टमाटर ऐड किया है, मैंने तीन टमाटर ऐड किया हुआ है।
और तीन टमाटर डालने के बाद अब इसमें मैं नमक डालूँगी। नमक डालने से जो टमाटर है वो बहुत जल्दी गल जाता है। तो यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग सब्ज़ी में जितना नमक डालना है वो मैंने अभी ही डाल दिया है। एक बड़े चम्मच नमक मैंने डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। उसके बाद इसमें रेड चिली पाउडर मैं एक बड़े चम्मच डाल रही हूँ। और बाकी के मसाले भी मैं ऐड करूँगी, जैसे गरम मसाला मैंने लिया है यहाँ पे हाफ़ चम्मच लिया है मैंने, हाफ़ टी स्पून। उसके बाद पिसी धनिया मैं डालूँगी, वो भी मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा ज़्यादा लिया है। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी हल्दी, यानी वन फोर टी स्पून के करीब मैं हल्दी लूँगी और इन सबको मिक्स कर लूँगी अच्छे से। और जब मसाला अच्छे से भुन जाए, टमाटर गल जाए, उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस स्टार्ट करूँगी। तो मैंने लगा दिया यहाँ पे लिड और लिड लगाने के बाद इसको मैंने खोला है पाँच मिनट बाद। तो अब आप देख सकते हैं मटर जो है वो कम्प्लीटली कुक हो चुकी है, मसाला भुन चुका है और ऑयल भी रिलीज़ हो गया है। अब मैं ये जो मैंने SOYABEAN फ्राई करके रखा था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको मसालों के साथ थोड़ा सा मिक्स करूँगी ताकि थोड़ा सा मसाला अंदर एब्जॉर्ब हो जाए SOYABEAN में। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ, एक से डेढ़ कप डालेंगे, क्योंकि मैं इसे अभी पतला रख रही हूँ। बेसन की वजह से ये थोड़ी सी थिकनेस इसकी ग्रेवी में आ जाएगी बाद में, इसलिए मैं अभी इसे पतला रखूँगी। अब इसे तीन से चार मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगा देंगे और तीन से चार मिनट के बाद खोल के इसमें कसूरी मेथी डालेंगे और थोड़ी देर इसको और मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने इसे मिक्स कर लिया है अच्छे से। और ये सब्ज़ी भी बनके तैयार हो चुकी है। अच्छा सा एक बॉयल आ गया है इसमें। और उसके बाद इसमें कटी हुई हरी धनिया, फ्रेश हरी धनिया लेना है और उसके धो के उसको चॉप किया है, उसके बाद इसको इसमें ऐड कर देना है। अब इसको मिक्स कर लें, सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब जैसे जैसे ठंडा होगा थोड़ा सा ये और थिक हो जाएगा। तो अब इसे मैंने ये सर्विंग बोल में निकाल लिया है। सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। Thank.